दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं कि Breakout क्या होता है और कितने तरह के Breakout होते हैं और मार्केट के अंदर जब भी Breakout होता है तो उससे क्या आगे होने वाला होता है और आपको क्या करना चाहिए। बहुत से लोग यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं कि मार्केट के अंदर कभी-कभी फेक Breakout होता है, कभी सही होता है, कैसे पता करें कि ब्रेक कौन सा सही कौन सा है, फेक कौन सा है। तो चलो सबसे पहले मैं आपका ये कंफ्यूजन क्लियर करता हूँ कि Breakout होता क्या है और कितने तरह का Breakout होता है। देखिए Breakout का मतलब सिंपल यहाँ पे होता है कि जब भी कोई यहाँ पे लेवल बन रहा होता है सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बीच में, जब मार्केट उसको तोड़ती है, जैसे अभी आपको यहाँ पे दिख रहा है कि एक पैटर्न बन रहा था यहाँ पे हमारा, अगर आप इसको देखोगे एक ट्रेंड था जिसको मैंने आपको पीछे पढ़ाया कि साइड व्यू ट्रेंड था जिसके अंदर मार्केट ऐसे चल रही थी। उसके बाद अब मार्केट ने इसको तोड़ दिया नीचे के लिए, अब ये हो गया यहाँ पे Breakout, मतलब अभी तक एक ट्रेंड चल रहा था, अब मार्केट ने इसको तोड़ दिया, इस लेवल को तोड़ दिया है। मैं सिंपल इसको लेवल बोलता हूँ, कुछ लोग इसको कुछ मतलब अलग-अलग, मैंने सिंपल पहले आपको बताया कि जितने भी नाम है वो बनाए गए हैं, बाकी आप इसको क्या समझते हो, मतलब एक लेवल है सिंपल जिसके अंदर मार्केट चल रही थी सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बीच में। अभी आप इसको बोल सकते हो कि यहाँ पे जब ये टूटा तो ये क्या हो गया यहाँ पे Breakout, क्योंकि इससे पहले ये एक लेवल था, यहाँ पे मार्केट नहीं टूट रही थी। लेकिन अब वो जब यहाँ पे दो तरह के हो सकते हैं, मार्केट ऊपर के लिए भी टूट सकती है, मार्केट नीचे के लिए भी आ सकती है। तो Breakout जो है वो दो तरह के होते हैं, एक ऊपर के लिए जा सकता है, नीचे के लिए जा सकता है, वो कोई मैटर नहीं करता कि मार्केट कहाँ के लिए टूट रही है, दोनों को Breakout ही बोलते हैं। लेकिन अब कुछ होते हैं Breakout, अब Breakout कुछ बोलते हैं कि जब Breakout हो रहा है यहाँ पे, जैसे मार्केट अभी यहाँ मार्केट है, यहाँ पे Breakout दिया, तो अभी हमें कितना नीचे के लिए यहाँ पे लेना चाहिए, बाई करना चाहिए कि सेल करना चाहिए। अगर हम बाई करते हैं तो कितना करना चाहिए और सेल करते हैं तो कहाँ तक हमारा टारगेट रहेगा। लेकिन यहाँ पे कुछ फेक ब्रेकडाउन भी होते हैं, फेक Breakout, जैसे यहाँ पे हुआ है, देखिए मार्केट यहाँ से ऊपर के लिए आई, एक लेवल पे चल रही, थोड़ा सा नीचे आई तो लेकिन यहाँ पे फिर से वापस चले गई मार्केट इसमें, तो ये क्या था, फेक ब्रेकडाउन था, फेक Breakout या फेक ब्रेकडाउन जिसको आप जो बोलो। जब भी मार्केट देखिए ये जो इतना इसका लेवल था, हम इसको बोलते हैं कि जो हमारा यहाँ पे इतना ये वाला इसका लेवल था जिसके भी मार्केट चल रही थी, जो सही हमारा Breakout होता है, जब भी मार्केट टूटती है कहीं पे तो हमें इसने इसका लेवल लेना होता है, इसका नाप, और उसको हमें यहाँ पे आगे इतना सा टारगेट लगाना होता है। लेकिन आपको इतना नहीं लगाना है, ये आपको मैं आगे रिस्क मैनेजमेंट पढ़ाऊंगा, वन इंटू टू आपको यहाँ पे लेना होता है। लेकिन जो नॉर्मली लोग लेते हैं, मतलब जो इसका इतना जो मार्केट का चल रहा था अभी तक सपोर्ट रेजिस्टेंस के बीच में, इतना सा लेवल लोग लेते हैं, इसका देखते हैं कितना था, जब यहाँ पे Breakout होता है तो इतना नीचे लोग टारगेट रखते हैं। लेकिन आपको कितना लेना होता है वो मैं आपको सिखाऊंगा आगे। लेकिन अब जो मैंने आपको बोला कि फेक ब्रेकडाउन जैसे यहाँ पे हुआ है, लेकिन यहाँ पे क्या फेक हुआ है कि सही हुआ है, और देखिए पीछे भी तो हुआ था बहुत बार, और ऊपर के लिए देखिए यहाँ पे भी हुआ है एक बार, इस सपोर्ट को तोड़ के थोड़ा सा ऊपर गया, लेकिन फिर वापस आ गया इसी के बीच में, और देखिए यहाँ पे आप फिर चल रहा है, और यहाँ पे देखिए थोड़े थोड़े यहाँ पे फेक ब्रेकडाउन हुए हैं, यहाँ पर भी एक फेक Breakout हुआ है ऊपर के लिए, लेकिन फिर से वापस नीचे आया है। तो फेक Breakout से कैसे बचा जा सकता है, इसके लिए एक दूसरी टर्म है जिसको हम बोलते हैं Retest. तो अब आपको Retest के यहाँ पे टर्म समझनी है। मार्केट के अंदर जब भी Breakout होता है या जब भी कोई ऐसा पैटर्न बन रहा होता है, आपको मैं सिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए, अगर मार्केट के अंदर ऐसा एक लेवल बन रहा है, मान लो अब मार्केट ने इस लेवल को तोड़ दिया, ध्यान से देखिएगा फ्रेंड लोग, देखिए ये एक हमारा लेवल था, जैसे यहाँ पे देखिए हमारा मार्केट इसके बीच में चल रहा था, लेकिन मार्केट ने इसको जब तोड़ा तो ये हमारा कौन सा आएगा, पहला वाला जो मैंने वहाँ पे आपको सिखाया, ये आएगा हमारा यहाँ पे Breakout. मार्केट ऊपर गई, फिर लेवल आई नीचे, यहाँ पे इसको टच किया, इसको बोलते हैं रीटेस्ट। क्या बोलते हैं? रीटेस्ट। मार्केट ने जिस लेवल पे मार्केट को तोड़ा था उसी लेवल पे मार्केट वापस फिर से आई और यहाँ से जब मार्केट घूमेगी तो तब आपको एंट्री करनी होती है, चाहे मार्केट ऊपर के लिए तोड़े या नीचे के लिए तोड़े। अगर मार्केट नीचे के लिए तोड़ रही है तो आपको सेलिंग की पोजीशन बनानी है, अगर ऊपर के लिए यहाँ पे ब्रेकडाउन था तो आपको बाइंग की पोजीशन बनानी थी। और देखिए सेम यहाँ पे जब हुआ था एक बार, ये देखिए जब मार्केट ने यहाँ पे Breakout दिया था नीचे के लिए, यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर आई थी, यहाँ पे देखिए एक ऐसा आया था और, लेकिन जब मार्केट ने यहाँ पे रिटेस्ट किया, ये देखिए ये रिटेस्ट हुआ मार्केट का प्रॉपर, क्योंकि ये टाइमिंग आपको मैं दिखा रहा हूँ वन मिनट के ऊपर, पाँच मिनट के ऊपर आपको ये प्रॉपर दिखेगा। उसके बाद जब आप यहाँ पे मार्केट ने रिटेस्ट किया, रिटेस्ट करने के बाद ही आपको यहाँ पे करना होता है सेलिंग या बाइंग का। देखिए फिर देखिए आप कितना गया मार्केट नीचे, देखिए फिर मार्केट ने प्रॉपर यहाँ पे बेनिफिट दिया है। लेकिन अब जिस बंदे ने यहाँ पे पहले स्टार्टिंग में देखिए जब मार्केट यहाँ पे टूटी थी, यहाँ पे इस एरिया में, इस वाले एरिया में अगर उसने कहीं पे यहाँ पे सेल का लगा दिया होता, फिर मार्केट वापस आ गई तो वो गया बंदा, मतलब उसका लॉस हो गया क्योंकि मार्केट फिर ऊपर आई। फिर आगे देखिए यहाँ पे जब उसने लगाया होगा उसको वेट करना है, जब भी मार्केट कहीं पे टूटती है आपको रिटेस्ट का, या यहाँ पे जब रिटेस्ट मार्केट ने किया वो रिटेस्ट करने से मार्केट जाएगी तो आपको वेट करना है। सेम ऐसे ही मैं आपको दिखाता हूँ नीचे के लिए। देखिए यहाँ पे मार्केट मान लो चल रही है ऐसे, मान लो ये हमारा एक सपोर्ट रेजिस्टेंस का एरिया है, यहाँ पे फ्रेंड ध्यान से देखिएगा आप लोग, मार्केट इसके बीच में चल रही है तो अब मार्केट टूटेगी कहीं ना कहीं के लिए, ये कंफर्म है कि मार्केट टूटती है। अब मार्केट यहाँ पे नीचे के लिए टूट रही है, क्या आपको एकदम से सेल करना है? नहीं करना है, आपको वेट करना है। मार्केट आएगी वापस यहाँ पे रिटेस्ट करेगी इस एरिया को, ऐसे यहाँ पे जब आएगी आपको नहीं करना है एकदम कुछ भी। जब यहाँ से फिर घूमेगी नीचे के लिए तो तब यहाँ पे आपको फिर सेलिंग की पोजीशन बनानी है। नीचे जो आपका टारगेट रहेगा रिस्क मैनेजमेंट, वो आपको बताऊंगा कि आपको कितना तक आपको लेना होता है, क्या आपको बाई करना होता है, मतलब कितना आपका टारगेट है। देखिए मैं आपको जो पहले बोला रूल क्या कहता है, जो लोग करते हैं कि जितना इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस का एरिया था उतना टारगेट रखना होता है, लेकिन आप यहाँ पे वन इंटू टू का रखोगे, वो आपको मैं आगे दिखाऊंगा। देखिए यहाँ पे कुछ और ऐसे पैटर्न है जो मैं आपको दिखाऊंगा अभी। मैं थोड़ा पंद्रह मिनट पे इसको ले चलता हूँ, टाइमिंग चेंज करता हूँ फ्रेंड, ताकि आपको और यहाँ पे थोड़ा अच्छे से दिखे कि कैसे यहाँ पे फेक ब्रेकडाउन होते हैं और कैसे यहाँ पे उनसे बचा जा सकता है और कैसे रिटेस्ट यहाँ पे होता है, मार्केट कैसे रिटेस्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए फ्रेंड, यहाँ पे एक लेवल हमारा बन रहा था, अगर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे दिखाता हूँ मैं आपको। देखिए यहाँ पे एक लेवल था हमारा, एक लेवल हमारा यहाँ पे था, इस यहाँ तक मार्केट आई, इस लेवल तक, इस लेवल तक, इस लेवल तक आपको दिख रहा है। इसमें देखिए, आप दिखाता हूँ आपको यहाँ पे क्या हुआ है। देखिए यहाँ पे जब इसने ब्रेकडाउन किया, ये देखिए ब्रेकडाउन किया यहाँ पे, किया कि नहीं। अब क्या आपको एकदम सेल करना है नहीं करना है। देखिए यहाँ पे रिटेस्ट का वेट किया गया, रिटेस्ट करने के लिए मार्केट आई है ऊपर। देखिए रिटेस्ट का मार्केट की है, उसके बाद देखते हैं कि मार्केट कहाँ गई है। देखिए ये देखिए ये मार्केट ने नीचे टारगेट दिया है। तो अब मैं इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ, आपको और क्लियर हो जाएगा। देखिए जो पहली कैटर्न यहाँ पैटर्न कैंडल बनी है उसने ब्रेकडाउन दिया है नीचे तक की, लेकिन फिर मार्केट ऊपर आई है। तो अब क्या करेंगे लोग, कुछ करने कि अब हम बाई के लिए कर देंगे। आपको ना बाई करना है ना सेल करना है, आपको रिटेस्ट का वेट करना है हमेशा। जब भी मार्केट रिटेस्ट करके मार्केट देखिए जब घूमिए फिर वापस, तो फिर सेल कीजिए और मज़ा लीजिए। देखिए फिर पूरा प्रॉफिट लीजिए यहाँ तक का। देखिए ये जो नीचे इसका यहाँ पे सपोर्ट था वहाँ तक मार्केट आई है। और यहाँ भी देखिए सेम, अब यहाँ पे भी ऐसा हुआ है। देखिए ये देखिए यहाँ पे फ्रेंड, यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे मार्केट ने इंटरेस्ट किया है क्या, बिल्कुल किया है। ये देखिए यहाँ पे जब आई है मार्केट एक जगह इस लेवल पे ऊपर गई है, एकदम आपको बाई नहीं करना है। देखिए मार्केट नीचे आई है यहाँ पे रिटेस्ट के लिए, और रिटेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पे मार्केट देखा है कि घूम के मार्केट कहाँ पे आई है, जिस लेवल पे मार्केट पहले नीचे टूटी थी फ्रेंड। ये देखिए मैं आपको यहाँ पे थोड़ा दिखाता हूँ, ये लेवल जहाँ पे पहले भी मार्केट ने Breakout किया था, सेम उसी लेवल मार्केट फिर से आई है, वहाँ तक मार्केट आई है बैक। और उसके देखिए फिर से यहाँ पे आई है, फिर आगे मार्केट कंटिन्यू चलिए। देखिए फिर आगे जो आपको मैंने दिखाया पहले भी यहाँ पे। तो ये जब चीज़ें आपको मैं सिखा रहा हूँ वन बाय वन करके, पहले कौन कौन सी ये सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना होता है कि कौन सी कैंडल कब बन रही है। आप जितना आगे हम जाएंगे आप आगे एडवांस लेवल के लिए चलते जाओगे। ये जो मैंने चीज़ें सिखा रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, वो इनको आप वीडियो को अच्छे से देख के कॉपी नोट रखो और ये आप प्रैक्टिस करते जाओ। ये जो चीज़ें मैंने सिखाई ये वाली और लास्ट जो वीडियो थी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक बेसिक अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करते हो हमेशा आप कभी लॉस नहीं कर सकते। अगर बड़ा प्रॉफिट भी नहीं कमाओगे, इतनी सी चीज़ों मैंने, मैंने अभी आपको सिखाई, ये भी चीज़ें अगर मार्केट में फॉलो करोगे तो आप कभी भी लॉस नहीं करोगे अगर आप इतनी चीज़ें फॉलो करोगे। बाकी अभी हम आगे एडवांस लेवल के लिए जाने वाले हैं तो वो हम आगे सीखेंगे।